तो दोस्त आज इस वीडियो में आप सबको बताएंगे कि क्रोएशिया में मेडिकल होता है या नहीं होता है, होता है तो क्या-क्या चेकअप होता है, फुली डिटेल आप सबको आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। क्योंकि आप सबको बता दें कि आज हम लोग का फाइनली दूसरे वाला कंपनी में मेडिकल है और हम लोग देख सकते हैं रूम के गाड़ी वेट कर रहे हैं मैडम का, और मैडम जैसे आएगी और हम लोग को लेके हॉस्पिटल जाएगी। उधर देख सकते हैं वीरेंद्र भैया फ़ोन पर बात कर रहा है, वो भी मतलब रेडी होके इंतज़ार कर रहा है, और राम का थोड़ा लेट हो गया है और अभी आएगा, एक मिनट में आएगा। तो हम लोग यहाँ वेट कर रहे हैं, जैसे आएगी मैडम वैसे हम लोग निकलेंगे मेडिकल में। तो दोस्त इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत ही बड़ा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। और इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि जैसे मुझे टाइम मिलता है आप सबके लिए मैं क्रोएशिया का छोटा से बड़ा अपडेट बनाता ही रहता हूँ। तो दोस्त मैडम नहीं आई तो बॉस ने गया और हम लोग को रिसीव करके यहाँ देख सकते हैं कंपनी में ले आके, मतलब यहीं रुको बोला है, यहाँ आएगी मैडम और यहाँ से लेके जाएगी। तो फाइनली हम लोग जहाँ काम करते हैं ये दूसरा वाला कंपनी है, देख सकते हैं सारे लोग काम कर रहे हैं, यहीं पे हम लोग रुके हैं और यहाँ आएगी मैडम और यहाँ से हम लोग को पिकअप करके हॉस्पिटल लेके जाएगी। तो दोस्त दूसरा वाला कंपनी है ये देख सकते हैं। और खुशी लगता है यार, मतलब अरबों अरबों का मालिक हम लोग को रिसीव करने जाता है, लेके आता है, बहुत ही खुशी लगता है, बहुत ही खुशी लगता है। अगर नेपाल में ऐसा मालिक हो तो शायद वर्कर से बात ही नहीं करेगा, बट यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही पॉजिटिव देखने को मिला कि आ, कितना हो धनी हो, कितना हो मतलब बड़ा सेठ हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, वो वर्कर के साथ ही काम करता है, वर्कर को रिसीव करके ले आता है, छोड़ता है। ये बहुत ही मुझे अच्छा लगता है, बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। तो वीडियो के साथ बने रहिए, चलते हैं आज मेडिकल में क्या-क्या होता है देखते हैं।
ये मेडिकल कराने जा रहा है सब लोग, देख लो। एक इजिप्ट का है हसन। हसन दो ब्रो, हाँ इसको नहीं इंग्लिश आता है, अरबिक बोलता है। यहाँ थोड़ा हम लोग का फाइनली मेडिकल हो गया और हम लोग अब जा रहे हैं रूम में, और रूम में जाके विशेष बताऊंगा कि क्या क्या हुआ है। हसन मेडिकल फिनिश? हाँ
यस।
तो दोस्त फाइनली हम लोग रूम में आ गए और चलते हैं रूम के अंदर में बैठते हैं और आप सबसे बात करते हैं। और अभी काफ़ी धूप निकला है, देख सकते हैं फेस पे लाइट आ रहा है, काफ़ी धूप निकला है। तो चलते हैं अंदर में और बैठ के आप सबसे बात करते हैं। और ये गेट खोलना पड़ेगा, देख सकते हैं इस गेट को खोलूँगा। हो मैडम स्विमिंग में नहा रही है।
तो दोस्त मैं फाइनली हॉस्पिटल से आके अभी अपने जो रूम का ग्राउंड है वहाँ पे बैठा हूँ। तो अब आप सबको बता दें कि उस हॉस्पिटल में हम लोग का क्या-क्या चेकअप हुआ फाइनली। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग को जैसे कि रिसेप्शन होता है वहाँ पे गए, वहाँ पे हम लोग से पासपोर्ट लिया और जो डिटेल होता है, एज होता है, वो सारे चीज़ भर दिया। उसके बाद हम लोग को भेजा मतलब दूसरी जगह, मतलब जहाँ डॉक्टर रहता है, तो वहाँ पे गए तो सबसे पहले हम लोग को एक पेपर दिया मेडिकल टेस्ट का, और वो भी यहाँ अनोखा चीज़ मैंने जीवन में पहली बार देखा। पेपर दिया, लगभग लगभग 25 उसमें क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन को आंसर खुद देना था टिक मार्क लगा के, जो कि मैंने यूनिक देखा है यहाँ पे, ऐसा हमारे नेपाल में कहीं भी नहीं देखे हैं। और उस मतलब क्वेश्चन में यही था कि आपका कोई शारीरिक प्रॉब्लम है या नहीं है, आपका आँख में कोई प्रॉब्लम है, हाथ में प्रॉब्लम है, या फिर डायबिटीज़ है, या फिर मतलब कोई शारीरिक प्रॉब्लम है या नहीं है, यही चीज़ उसमें पूछा था। तो अक्सर इसमें नो में टिक लगाना था और टिक लगा के हम लोग डॉक्टर को दिए, तो उसका रिजल्ट पास आ गया। पास आने के बाद हम लोग को बुलाया अंदर में। अंदर में गए तो सबसे पहले हम लोग को यूरिन टेस्ट के लिए पेशाब लिया और एक बॉक्स देता है, टॉयलेट में जाना है थोड़ा सा करके, और टॉयलेट के साइड में ही या फिर कहीं एक टेबल होता है उस पर बोलता है रखने के लिए, तो वहाँ रख देना पड़ता है, तो इसी हम लोग वहाँ रख दिए। उसके बाद हम लोग को ब्लड टेस्ट के लिए ब्लड ताना। ब्लड तानने के बाद फिर से अंदर में लगभग पैंतालीस छियालीस क्वेश्चन था, जिस क्वेश्चन का हम लोग को टिक मार्क लगा के आंसर देना था, और उसमें अक्सर आईक्यू टेस्ट करने वाला क्वेश्चन था। मतलब बुझिए ना उसको, आईक्यू टेस्ट, आपका मतलब दिमाग कितना तेज चलता है, कितना फास्ट चलता है, ये टेस्ट करने वाला प्रश्न सब था। मैं ज़्यादा तो नहीं खींच पाया हूँ, और वो क्रोशियन में रहता है तो वहाँ पे आपको बोलेगा कि इसको मतलब गूगल ट्रांसलेट करके या फिर स्कैन करके, नेपाल से है तो नेपाली में, हिंदी में है तो हिंदी में करके यहाँ एस और नो टिक लगा दीजिए। तो मैंने देख सकते हैं ये गूगल में ट्रांसलेट किए थे, तो ये लास्ट का बच्चा हुआ है, पैंतालीस छियालीस है कितना है देखिए इसी में है। तो मतलब इसमें बहुत ही गंभीर गंभीर प्रश्न था कि आपका कोई मानसिक समस्या है कि नहीं, आप किसी से पैसा लेते हैं कि नहीं लेते हैं, आपका काम में मन लगता है कि नहीं लगता है, जो कंपनी का रूल है उस रूल से काम करने का मन करता है या फिर जो सामाजिक रूल है उससे ज़्यादा काम करने का मन करता है। ऐसा बहुत सारे मतलब प्रश्न था उसमें, जो कि सारे के सारे आईक्यू टेस्ट वाला प्रश्न था, जिसका मैंने टिक मार्क लगा दिया। तो दोस्तों उसके बाद फिर से एक यूनिक टेस्ट लिया, जो कि आप लोग भी सुनिएगा तो बोलिएगा कि ये भाई क्या बोल रहा है, और मेरे जीवन में भी ये भी पहली बार हुआ है।
गोल गोल रबड़ का था और उस जो गोल था उसके बीच में होल था और उस होल के हिसाब से वहाँ टेबल जो था उस टेबल में छोटा छोटा खंबा रखा था और होल जो था वो रबड़ में अलग अलग टाइप के था, उसी हिसाब से नीचे टेबल पे सेम जो रबड़ में था, मतलब छः सात रबड़ था और छः सात आइटम का था और छः सात आइटम का नीचे छोटा छोटा खंबा मतलब किला किला अलग अलग मिला मिला के लगाया था, उसी में रखना था। ये रखना भी एक बहुत ही बड़ा मायनर करता है। जैसे कि अगर इसका महत्व नहीं होता तो डॉक्टर शायद ये चीज़ नहीं करता। और आप सबको बता दें कि इसमें भी टाइमर था और कितना टाइम का था ये मुझे पता नहीं है। डॉक्टर ने सीधे बोला कि आपका टाइम स्टार्ट हो गया, आप इसको लगाइए, कितना मतलब समय में लगा सकते हैं। तो दोस्त मैंने तो एक मिनट में लगा दिया, बट मेरे जो फ्रेंड्स लोग था वो कम कम से कम चार मिनट लगाया था। तो ये भी एक अलग तरीके से आईक्यू टेस्ट है कि आप कितना फास्ट दिमाग चला सकते हैं और कितना फास्ट लगा सकते हैं। तो ये तो हो गया आईक्यू टेस्ट। आईक्यू टेस्ट होने के बाद और ये जो सारे रिजल्ट था उसका रिजल्ट पेपर में बना के दिया। उसके बाद हम लोग को फिर भेजा काउंटर पे और काउंटर पे गए तो वहाँ पे हम लोग का ईसीजी हुआ। ये वीडियो मेरा फ्रेंड चुरा के बना दिया, अंदर में बनाने को नहीं मिलता है। वैसे ही ईसीजी होने के बाद हम लोग का मतलब ये कान जो है, कान का टेस्ट किया। जैसे देख सकते हैं मैं स्टूडियो के अंदर में हूँ, ये एक स्टूडियो जैसा ही बनाया हुआ है। ये स्टूडियो देख के मुझे पहले जीवन का बात याद आ रहा है। मैं बताऊंगा कि क्यों यह बात बोला हूँ, अभी नहीं खोलने वाला हूँ, कुछ समय के बाद बोलने वाला हूँ। तो उसमें जैसे कि बाहर से कोई टिंग टिंग बजता था तो ये कान में सुनता था, तो वहाँ पे एक पेन के तरह था, उसमें दाबना था, वहाँ दाबना था। इसमें बजा तो फास्ट दाबना है, फिर इसमें सुना तो फास्ट दाबना है। मतलब आपका दोनों कान का टेस्ट हो रहा है कि आप सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं, मतलब वहाँ पे ये टेस्ट किया। उसके बाद आई टेस्ट किया। आई टेस्ट में वही नंबर नंबर चिन्हाया। उसके बाद मतलब बहुत सारा जैसे जैसे कि देखते नहीं है, चिक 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 रहता है और उसके अंदर में नंबर लिखा रहता है, वैसा बहुत सारा पेपर रखा था, उसमें नंबर लिखा था। ये नंबर कितना है पूछा दो चार और मैंने बता दिया, तो वहाँ पे हम लोग भी पास हो गए। तो दोस्त फाइनली कहने का अर्थ ये है कि शीशक में इतना मतलब टेंशन नहीं था। वहाँ पे ब्लड लिया और छाती का एक्सरे किया, आँख चेक किया, उसके बाद यूरिन टेस्ट किया और आ, मेडिकल ख़त्म हो गया। बट यहाँ पे मेडिकल टेस्ट भी लिया, उसके अंदर में जाके आईक्यू टेस्ट लिया, उसके बाद फिर अलग तरीके से आईक्यू टेस्ट किया, उसके बाद ब्लड टेस्ट के लिए ब्लड लिया, उसके बाद यूरिन टेस्ट किया, उसके बाद आई टेस्ट किया, उसके बाद ईसीजी किया, उसके बाद कान को चेक किया,
उसके बाद हम लोग का मेडिकल फाइनल हुआ। तो दोस्त, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि क्रोशिया में मेडिकल नहीं होता है। उस लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये बात गलत है, क्योंकि आज मैं तीसरा बार मेडिकल करा चुका क्रोशिया में। शुरू में आया था जिस कंपनी में फर्स्ट बार, उस टाइम भी मेरा मेडिकल हुआ था और उसी कंपनी में हम लोग का जो टीआरसी ख़त्म हो गया था, तो जैसे रिन्यूअल हुआ उसके बाद हम लोग को मेडिकल लेके गया था। वो भी वीडियो मैंने आप लोग को बना के बताया है। और यहाँ पे आए और यहाँ पे हम लोग का जो टीआरसी चेंज हुआ, कंपनी चेंज किए, जैसे अब टीआरसी एक दो दिन में आने वाला है तो हम लोग को यहाँ पे भी मेडिकल हुआ। कहने का अर्थ है लगभग लगभग क्रोशिया में कहीं भी जाइएगा तो आपका मेडिकल होगा। तो यहाँ एक बहुत सारे दोस्तों का प्रश्न रहता है कि अगर मैं क्रोशिया में आ गए और मेरा शरीर में अगर कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो घर भेज देता है या नहीं भेजता है? तो इसका जवाब है कि नहीं भेजता है। जैसे कि आपके शरीर में अगर कोई प्रॉब्लम है तो टैबलेट देता है खाने के लिए और काम करने के लिए भी बोलता है। अगर मान लो कि अगर आपके पास डायबिटीज़ है तो टैबलेट देगा, आप खाते रहो, काम करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकता है कि अगर आपके शरीर में कोई क्रिटिकल समस्या है तो आपको कंपनी निकाल देगा, ये नहीं है कि आपको घर भेज देगा। उसके बाद आपको डिसाइड करना है कि आ, मेरे पास बहुत ही डेंजर समस्या है शरीर में, तो रहना है या घर जाना है। बट कंपनी डायरेक्ट आपको घर नहीं भेजेगा, ये बात आप लोग क्लियर हो जाइए। और ये भी क्लियर हो जाइए कि क्रोशिया में मेडिकल होता है, ये प्रमाण के तहत आप सबको बता दिए। कोई अगर बोलता है कि नहीं होता है तो ये दिमाग से हटा दीजिएगा। तो दोस्त, ये वीडियो आप सबको कैसा लगा लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.